Good morning friends, welcome back to my channel. मैं RANI आप सबको मेरे चैनल पे, मेरे घर पे बहुत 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 स्वागत करती हूँ। I hope आप सभी अच्छे हो, मैं भी अच्छी हूँ। और आज है संडे, हैप्पी हैप्पी वाला संडे है, लेकिन संडे के दिन बहुत ज़्यादा काम होता है घर पे। तो ये देखिए चाय दे दिया, प्रीतम के ट्यूशन टीचर आए हैं और फिर मैं बाहर आ गई। कितने सारे पपीते, बहुत सारे पपीते हुए हैं हमारे पेड़ पे। और ये रहा जी मुरमुरे का चावल जो कल प्रीतम के पापा ने रेडी कर दिए थे। कल भी सुखाने दिए थे लेकिन अच्छे से सूखे नहीं। अभी तो तीन चार दिन कोई बात ही नहीं, रोज़ दूंगी मैं धूप में अच्छे से सुखाने के लिए, ताकि जितना अच्छा सूखेगा आपका उतना ही मुरमुरे अच्छा बनेगा। इसलिए तो चलो इसे सूखने दो। अभी मैं थोड़ी देर टहल लेती हूँ, मन हुआ ऐसे ही। हर वक्त क्या काम ही काम करती हूँ, काम के बीच थोड़ा ब्रेक भी तो चाहिए। ये फूल देखो मुझे बहुत पसंद है, ये वाले गेंदे मुझे बहुत पसंद है, कलर कितना अच्छा है। ये भी ठीक है लेकिन वो ज़्यादा अच्छे हैं मुझे तो लगता है। तो चलो अभी ब्रेकफास्ट बनाती हूँ अपने लिए उपमा। आज मैं उपमा खाऊंगी, वो भी हरे मटर डाल के। मुझे अच्छा लगता है हरे मटर किशमिश सब डाल देती हूँ, कभी कभी एक खज, एक दो खजूर खजूर भी डाल देती हूँ, मुझे अच्छा लगता है उपमा। मतलब सिर्फ करी पत्ता और सरसों और हरी मिर्च नहीं, उपमा मतलब आप दे सकते हो अपने मर्जी से थोड़ा थोड़ा कुछ भी, है ना। कभी कभी शिमला मिर्च भी डालती हूँ, वो भी अच्छा लगता है खाने में। तो रेडी, चलो गरम गरम ब्रेकफास्ट। आज अंडा नहीं लिया क्योंकि आज थोड़ी थोड़ी डाउन लग रही है, पेट थोड़ा कल ख़राब था थोड़ी रात को। तो चलो कंप्लीट करती हूँ। और इधर अभी लंच की तैयारी, ये देखिए आज लंच एकदम सिंपल बनेगा। मैंने मसूर की दाल भिगो दिया था, इसके पकौड़े बनाऊंगी और करी, तो ये दोनों से ही आज काम चला लूँगी, क्योंकि बोला ना कल से तबीयत थोड़ी डाउन है। फुचका खाने के बाद पता नहीं क्यों कब कल पेट दर्द हो रहा है। फुचका सिर्फ नहीं, कटहल की सब्जी खाने से मुझे ऐसा होता है। और ये देखो पीस भी लिया है दाल को, इसमें दिया है प्याज, हरी मिर्च, हल्दी, नमक और थोड़ा सा छोटा छोटा काट के लहसुन भी दिया है, आप लोग देख सकते हो। अच्छे से फेंटूंगी, जितना अच्छे से आप फेंटोगे, फूला फूला मतलब बैटर को बनाओगे, उतना आपका जो बड़े हैं ना पकौड़े हैं, वड़ा भी बोलते हैं कोई पकौड़ा, तो वो अच्छा बनेगा, स्पॉन्जी स्पॉन्जी बनेगा, नहीं तो एकदम भारी भारी टाइट टाइट बनता है। तो एक एक करके मैं अभी तेल में दे दूंगी। और मसूर के दाल के जो पकौड़े होते हैं ऑयल बहुत कम लगता है, बहुत कम, मतलब बहुत कम तेल में आप ये बना सकते हो। ये बहुत बड़ी बात है, मतलब पकौड़े खाने का मन भी करे और तेल भी कम लगे तो सिर्फ यही बड़े ही हो सकते हैं, नहीं तो दूसरे में बहुत ज़्यादा तेल लग जाता है।
और ये ऐसे ही गरम गरम ऐसे ही तो अच्छा लगता है। और ऊपर से अगर सब्ज़ी बनाओ तो ठीक ही है, लेकिन गरम गरम खाने का पकौड़े तलने के बाद वो हर पकौड़े ही बोलो बहुत अच्छा लगता है। अभी पीतम पढ़ रहा है, वो उसका दो दो टीचर आज आने आए हैं, एक गया फिर एक आया है। तो घर में शांति ही शांति, मैं अपने काम अच्छी तरह से निपटा लेती हूँ, फिर उसकी पढ़ाई ख़त्म हो गई। मुझे बहुत अच्छा लगता है बच्चा अगर चुपचाप घर में पढ़ता रहे और कोई बदमाशी ना कर पाए, मुझे बहुत पसंद आता है ऐसा बच्चा। मतलब प्रीतम को ऐसा होते हुए देखना मुझे बहुत पसंद आता है। घर में भी है और सताना भी नहीं, मुझे सता भी नहीं पा रहा है, लेकिन टीचर को बहुत सता रहा है। मैं एक एक बार चिल्ला रही हूँ कि चुप रहो, ऐसा मत बोलो टीचर को, ऐसा मत सताओ। एक एक बार चिल्ला रही हूँ, वही मेरी ड्यूटी है। और थोड़ा सा ऑयल लिया कढ़ी बनाने के लिए, उसमें अदरक लहसुन जो मैंने सिलबट्टे पे पीसा है, जीरा धनिया थोड़ा थोड़ा पाउडर, हल्दी नमक, एक हरी मिर्च दिया और छौके में जीरा, और फिर डालूंगी मैं ये टमाटर। थोड़ा खट्टा खट्टा मीठा मीठा बनेगा, टमाटर थोड़ा ज़्यादा ही डाला है और ज़्यादा मसाले नहीं, एकदम हल्की पतली करी बनाऊंगी ताकि इस जल्दी से हजम हो जाए और कल से जो पेट की हालत ख़राब है वो भी ठीक हो जाए। अगर थोड़ा सा बार बार आप बाथरूम जा रहे हो, समझ रहे हो, तो अगर ऐसे पकौड़े खा लो मसूर के दाल के पकौड़े, तो पेट आपका टाइट हो जाएगा। तो इसीलिए आज बनाया, यही मेन कारण है, नहीं तो और कुछ भी तो बना सकती थी ना, सब्जी खाऊंगी तो और पेट बिगड़ जाएगा, इसलिए। और ये देखो करी रेडी, डाल दिया पकौड़े, बस थोड़ी देर और उबाल आने दूंगी क्योंकि ये ऐसे ही जो सूप है उसको सोख लेगा, एकदम सोख के बड़े बड़े फूले फूले बन जाएंगे। और क्या,
आई हूँ एक बजे आप लोगों से फिर से मिलने, नहा धो के तैयार होकर, तैयार मतलब ऐसे घर में जैसे रहती हूँ, और कुछ रील्स ऐसे ही बना लूँगी। एकदम ना बनाने से तो अच्छा है घर में जैसे हो ऐसे ही कुछ रील्स बनाना है ना। अभी चावल चढ़ाया है, चावल होने में आधा घंटा लगेगा, उसी बीच मैं अपना कुछ रील्स बना लेती हूँ। और आज कपड़े जो धोए, टांगने की जगह नहीं, इतने कपड़े धोए मैंने। देखती हूँ कुछ हटा के कुछ इधर उधर करके तो टांगना तो है ही। धूप भी अच्छी तरह से नहीं आई आज। और ये जी रहे गेम खेल रहे हैं और कोई काम नहीं सारा दिन। और पीतम गया है कुछ बेचने आया था घंटी बजा के तो भागा, पता नहीं क्या अभी वो आए फिर दिखाती हूँ आप लोगों को।
तो जी खाना परोस दिया है उन दोनों को, मैंने भी ले लिया। ये मेरी थाली है गरम गरम चावल के ऊपर जो पकौड़ी की सब्जी बनाई मैंने, करी बनाई वो, और एक पोच, अंडा पोच उन दोनों के लिए बनाया। तो मैंने सोचा मैं भी एक खा लेती हूँ। और क्या, पीतम के पापा के लिए ऑमलेट, पीतम के लिए अंडे की झूरी बोलते झूरी कीमा जैसा, और मेरे लिए पोच, मतलब तीन तीन तरीके से। और मैं खाऊंगी बाहर धूप में बैठ के, मुझे बहुत मन हो रहा है इस सीढ़ी पे बैठ के मैं खाऊंगी अभी यहाँ पर, मुझे बहुत बहुत मन हो रहा है। बहुत ठंड भी है और घर में धूप आ तो रही लेकिन इतना नहीं, तो सोचा बाहर ही बैठ जाती हूँ, आराम से खाती हूँ यहाँ पर। और क्या आज जो करी बनी थी बहुत अच्छी बनी थी, बहुत अच्छी, बहुत टेस्टी और हल्की भी, सेहत के लिए तो बहुत ही अच्छी होती है। तो चलो खाना कंप्लीट करके मिलती हूँ।
तो जी लंच कंप्लीट, अभी हम सोने आ गए, थोड़ी देर रेस्ट करेंगे, फिर पीतम चार बजे जाएगा कंप्यूटर क्लास। आज कंप्यूटर नहीं, आज स्पोकन इंग्लिश और अवकाश है ना पीतम? क्या सीधी बात ये नहीं बोलेगा कभी भी नहीं। वीडियो ऑन करो ये उल्टा सीधा ये सभी बोलता है, पता नहीं इसको क्या मजा आता है। हाँ हाँ बोलो, क्या बोल रहा है, बोलो बोलो हाँ?
हाँ हाँ बोलो, क्या बोल रहा है, बोलो बोलो।
आ, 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 आ। बचपन में जब ये डेढ़ दो साल का था, एक टॉय था बंदर, उसे मैं प्यार करने लगती तो ये भाग के आ जाता और उसको मार मार के भगा देता, उसकी आंखें नोच लेता था। हम्म, इतना इतना जेलस होता था ये, इतना। और फिर उसके बाद आरुषि को जब मैं प्यार करती थी तब भी ऐसा करता था, कभी लेने नहीं देता था। और वो ऐसे आ जाती थी, मेरे ऐसे झुक जाती थी, और ये नहीं तुम नहीं ले सकते। क्यों रे, क्यों रे? आज आरुषि कहाँ है, आज आरुषि कहाँ है?
अगर मैं आरुषि को बोलता किसको मारो,
हर बात मानती थी ये आरुषि इसका हर बात। मुझे मारने को नहीं नहीं, उसकी माँ को मारने को बोलती, बोलता अगर वो चली जाती नहीं नहीं। और क्या, और क्या, और ये देखो, ये देखो मुंह में क्या है, हाँ? खाना खत्म हुआ कि नहीं, पान मसाला मुंह के अंदर हर वक्त देख गाल कैसे फूला हुआ है, हाँ?
पान पराग, पान पराग
ऐसे हर वक्त ऐसे मुंह में रहता है हर वक्त। हम्म हम्म ओए दिखा ना, वो दिखाओ, दिखाओ, हाँ करो, हाँ करो, दिखाओ, दिखाओ, क्या नहीं है।
मुंह से निकल जाएगा।
<laughs> क्या? भूटू भूटू। हम लोग अभी सोच रहे हैं कि पीतम को स्कूल छुड़वा के, वो इंग्लिश मीडियम जहाँ पे वो पढ़ता है, छुड़वा के यहाँ सामने ही, हमारे घर के सामने ही जो सालमोनी हाई स्कूल है, वहाँ पे भर्ती करेंगे, ठीक है? तुम्हें बहुत मुश्किल हो रही है, बहुत कष्ट हो रहा है ना इंग्लिश मीडियम में पढ़ने को? हम्म? हाँ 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 ऐसा ही करेंगे, हमने सोच लिया है, मैंने और उसके पापा ने डिसाइड किया है कि फाइव में यहाँ भर्ती कर देंगे। नो टीचर, नो कुछ, नो टेंशन, कोई खर्चा नहीं, ऊपर से दोपहर का खाना भी मुफ्त में मिलेगा, है ना पिता? तो ये सामने दौड़ के जाएगा और दौड़ के आएगा।
लग रहा है लग रहा है लग रहा है।
जब स्कूल छुट्टी होती है, टिफिन होती है ना, तब बच्चे लोग ऐसे चिल्लाते हैं, हमारे घर तक आते आती मतलब वो आवाज़ आता है। तो ये एकदम ही सामने है, तो कोई परेशानी नहीं, किसी को स्कूल जाने लाने की ज़रूरत नहीं, सुबह जल्दी उठने की ज़रूरत नहीं, दस बजे स्कूल होगा और तो आराम से ये सोता रहे आठ नौ बजे तक, फिर नहा के स्कूल चला जाए बस, वहीं पे खाना खा लेगा, वहीं पे सारा दिन गुजर जाएगा, फिर शाम को आएगा, तब घर आके क्या करोगे, तब तब भी खेलोगे, हैं खेल लेना है, ठीक है? तो ऐसी जिंदगी चाहिए तो तुम्हें, हैं? ऐसी जिंदगी चाहिए तो कोई पढ़ाई वढ़ाई कुछ नहीं है, किसी भी तरह पास कर जाओ सरकारी स्कूल में, बस यही चाहिए तुमको।
नहीं।
हम्म नहीं चाहिए तो पढ़ते क्यों नहीं तुम? हाँ पढ़ते क्यों नहीं तुम? हम ऐसा ही करेंगे, देखना। क्या बोलते हो जी? ठीक बोला मैंने? नहीं करोगे सरकारी स्कूल में भर्ती नहीं करोगे? तो ये पढ़ता क्यों नहीं?
ছাগল देंगे ছাগল।
<laughs> बकरी खरीद कर दोगे, गाय खरीद कर दोगे, और वो चराएगा, ये चराने जाएगा।
ঘর পাঠিয়ে দেবো ঘরে একটা যেরকম ঘর তো ঘরটাকে একটু সারাসারি করে দিলেই হবে।
गांव का घर, हमारे गांव में जो एक घर है वहीं पे इसको भेज देगा और ये <laughs> गाय और बकरी पालेगा।
হ্যাঁ।
ये काम भी बहुत अच्छा काम है, कुछ तो सीखेगा, है ना? बोलो क्या रे? हम्म अभी चेहरा क्यों छुपा रहे हो? दिखा ठीक से। जब मास्टर जी से क्या करते हो तुम, मजाक करने बैठते हो, मास्टर जी को जोकर समझता है। मास्टर दोनों आते हैं और ये समझता है कि जोकर आया है, अब इनके साथ हंसी होगी, मजाक होगा, हाँ इनको चिढ़ाएगा, गुस्सा दिलाएगा और ये मजे लूटेगा। ये करता है ये मास्टर जी के साथ।
বিরাট হচ্ছে যে রে, বিরাট কি খাবার হচ্ছে রে?
क्या खाना हो रहा है?
গোটা ছাগল গোটা ছাগল গোটা ছাগল।
या!
দেখি বিরিয়ানি ভাতটাকে সিদ্ধ করে ঢুকে তার মধ্যে ভাপাচ্ছে।
हम्म। तो जी और क्या, थोड़ा रेस्ट कर लेती हूँ, फिर ये जब उठेगा ऐसे ही नींद टूट जाएगी मेरी, तो इतनी देर थोड़ी रेस्ट कर लेती हूँ।
না দেখ ভাতটা ফেটেছে কেমন দেখ।
चलिए फिर बाद में मिलती हूँ आप लोगों से। लाइट मैं सब बंद करती हूँ, खिड़की बंद करती हूँ, मैं तो एकदम अंधेरा करके सोती हूँ, रात जैसा।
হুম, দেখ মাংস বেরিয়ে গেছে।
तो जी ये मेरा बच्चा आ गया है, आकर ही बोल रहा है फोन दिखाओ, अभी फोन दिखाओ। हॉर्लिक्स तो पी नहीं रहा था, पापा ने डरा के किसी तरह पिलाया, मतलब मैं नहीं पिलाया, उसके पापा ने डराया धमकाया, फिर पिया और फोन दिखाओ। पढ़ाई वढ़ाई कुछ नहीं, टीचर लोगों को भगा रहा है, मतलब वो भाग जाए ऐसे काम कर रहा है, इतना इरिटेट करता है कि पूछो मत। और घर आते ही फोन दिखाओ, फोन दिखाओ। <laughs> ये अपने आप को क्या समझता है ये बच्चा मेरा। ओए होए ओए होए, इतना प्यारा चेहरा कैसे बिगाड़ देता है करके। ओए। इसको फोन दिखाओ, ये बहुत बड़ा लाडला है कहीं का। देखो इसका फोन दिखाओ। और क्या कुछ नहीं, अभी तक मैं रेस्ट ही कर रही थी प्रीतम के पापा के जाने के बाद। और अभी ये दोनों आए तो चाय बनाई, एक गेस्ट आए थे, नहीं तो चाय कौन बनाता है इस वक्त। और इसको दूध पिला दिया है। इसके बाद मैं रोटी बनाऊंगी जब वो खाएंगे। आप लोग जानते हो जब वो खाते हैं मैं तभी रोटी बनाती हूँ, गरम गरम रोटी फूली फूली। और ये खाता है और मुझे परेशान करता है। मर गया वो, मर गया मर गया मर गया, नहीं छोड़ो छोड़ो छोड़ो। तो जी चलो आज का वीडियो मैं यही पेन करती हूँ। आप लोगों को अगर मेरी वीडियो अच्छा लगे तो like share और कमेंट्स कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।
मैंने क्या किया?
और जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रखे हैं उन्हें बहुत बहुत प्यार, बहुत बहुत शुक्रिया।
मैंने क्या किया?
आप लोगों की सपोर्ट की सचमुच मुझे बहुत ज़रूरत है।
मुझे फ़ोन दिखा, मुझे फ़ोन देखना है।
तो मिलती हूँ कल एक अच्छे से नए से ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए टाटा, गुड नाइट।
टाटा, गुड बाय।
और फोन देना एकदम ही गलत बात, कभी नहीं, बच्चे लोगों को फोन एकदम नहीं देना। दूसरी जो हो हो, लेकिन ये आंखें, आंखें चले जाएगी, इसलिए फोन
देना होगा,
मत देना।
होगा, देना होगा, देना होगा।
हम्म।